इस पापड मेकिंग मसीन के यूज़ करके आपका लेबल बड़ा होने वाला है। पापड बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जो आपकी दाजी नानी भी बनाती थी, मम्मी भी बनाती हैं और आप भी बनाते ही रहेंगे। बस यह है को उनका लेबल छोटा है और आपका लेबल बड़ा होने वाला है। इन मसीन्स का यूज़ करके आप सिर्फ एक घंटे में 12 किलोग्राम पापड बना सकते हैं और यदि आप 8-9 घंटे मसीन चला लिया तो एक क्विंटल पापड बन कर तयार हो जाएगा। इन मसीन्स में पापड बनाना इतना एज़ी है कि घर के बच्चे बना सकते हैं जी है बिल्कुल यहाँ पर आप देखिए यह MP के कस्टमर हैं जो अपने घर में इनकी बच्ची पापड बनाती हैं। आपको बिल्कुल सौट में पापड बिजनेस की सक्सेस इस्टोरी, मेकिंग प्रोसेस, लाइसेंस, पैकिंग और कम से कम इन्वेश्टमेंट में कैसे आप इस बिजनेस को स्टार्ट करते हैं? आईए हर चीज़ खोलते हैं. अभी तक आपने सुना रहा होगा, नाम कमाने के ये पापड बेलने पड़ते हैं, लेकिन पापड बेल के भी नाम कमाया जा सकता है. जी हाँ, बिल्कुल. और लिज़त पापड इसका परफेक्ट इक्जम्पल है. ये वही पापड है जिसे हम और आप बहुत ही चाओ सिखाते हैं. उन्हें सोंसेट में मुंबई की एक दुकान में जाकर बेज दिया. अगले दिन जब जस्बंती बाई दुकान नहीं पहुंची, तो दुकान दर उनके घर में पहुच गया और बोला मुझे और पापड चाहिए. तब जस्बंती बाई ने बोला ठीक है, साथ महिलाओं का सुरू हुआ ये ग्रूप, धीरे-ध चार सो महिलाओं को हो गया, और तीन साल के अंदर ही स्री महिला ग्रे उद्द्योग लिजित पापड के नाम से एक कोपरेटिव सुसाइटी मनाई. चार सो ग्राम का ये पापड दो रुपे में बिगने लगा, आज इस कोपरेटिव सुसाइटी में 17 अलाग अलग स्टेट में 45,000 लेडी जुड़ी हुई है, जी हाँ बिल्कूल, और साल 2019 में सिर्फ पापड बेच कर इन्होंने पता कितना कमाया, 18 अरब रुपे, और अभी 2021 में इनको पद मसिरी के वार्ट से नवाजा गिया है, जी हाँ बिल्कूल, ये होती है असली woman empowerment, ये लेडी होकर इतना कर डाली, आप जेंसोकर इतना भी नहीं कर सकते हैं, अभी भी लेट नहीं हुआ है, अपने यहां की अबादी लगातार बढ़ती जारी है, नंबर वन पे आ गई है, और इसके साथी में माग भी काफी बढ़ रही है, जिसको पूरी करना सिर्फ लिजज़त के बस में नहीं है यहां पर आप भी हाथ लगाईए, आईए हम आपको बिल्कुल सौट में पापड मेकिंग प्रोसेस, मसीन, पैकिंग और कम से कम इन्वेश्मेंट बताते हैं, क्योंकि पापड सबसे ज़्यादा बिखता है, चाहे आप हाथ से बनाए हैं मसीन से, प्रोसेस बिल्कुल सेम ह आप घर में ही रोजाना 5-10 किलोग्राम तक पापड बना कर मार्केट में सेल कर सकते हैं, धीरे धीरे जब आपका बिजनेस बढ़ने लगे तो बड़े लेवल में प्रोडुक्शन करने के लिए आप इन छोटी मसीन्स का यूज़ कर सकते हैं, अभी आपके माइड में आ र दो मेकर मशीन के यूज़ करके डो रेडी करेंगे, इसमें उड़त दाल, मूंग दाल, काली मिर्च, पापडखार, नमक, मिर्च, मसाला बगरा डाल दिये हैं, अभी मसीन स्टार्ट करके इसमें पानी डाल रहे हैं, जैसे ही थोड़ा बहुत मिक्स हो जाएगा तो इसमें बहुत समय नहीं लगता है, मुस्खिल से 5 मिनट का समय लगता है, और क्वालिटी आपको बढ़िया मिलने वाली है, क्योंकि ये मसीन्स, प्राइम मसीन्स एहमदाबाद की हैं, अभी देखिए डो एकदम से रेडी हो चुका है, अभी इसे सीटर में डाल कर सीट त्यार करे इसके बाद जैसे ही इस सीट को पापड मेकिंग मशीन में डालेंगे, तो एक लाइन से पापड बनकर निकलते जाएंगे, जी है बिल्कुल, जितना भी डो रेडी हुआ है, उपर लगे हुए इस हौपर में डाल दीचे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका वार्म लग जो कि ओबर सीज रहते हैं, उनको भी पापड खाने का चसका लगा हुआ है, इसलिए पापड एक्सपोर्ड भी हो रहे हैं, अभी देखिए, यह काफी लंबी सीट बनकर रेडी हो चुकी है, अभी इसे हम छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे, अभी पापड बनाने के पेस करते हैं आपके सामने ही, यह आटमाटिक पापड मेकिंग मसीन, सबसे पहले हम आपको बड़ी मशीन दिखा रहे हैं, इसके बाद हम आपको छोटी मशीन दिखाते हैं, जिसे बच्चे भी चला आ सकते हैं, अभी जो सीट त्यार हुई है, उसे यहां मसीन के पीछे ल कर सकते हैं, अभी यह सीट लगादार आगे बढ़ते हुए, आगे जा रही है, और यहां पर डाई लगे हुई है, जो बिल्कुल पापड के सेप में कटिंग कर देती है, और इसका जितना भी एक्ट्रा माटिरियल है, उसे आप यहां कलेट करके, दूसरे काइन पेट में तो यह एक लाइन से कलेक्ट होता जाएगा, और नीचे हमारा जो पापड है, वो बिल्कुल निकल रहा है, यहां आगे साइट देख सकते हैं, सभी एकदाम बराबर साइज में यह मसाला पापड निकल रहा है, और इनके थिकनेस भी एकदाम बराबर है, ऐसा नहीं है क्यो लेंथ देखा जाएं, तो लेंथ 7.5 feet, width 2.5 feet, और height ज्यादा नहीं सिर्फ 4.5 feet है, और यदि वजन की बात करें तो सिर्फ 220 kg की है, लेकिन उठाने की जरूरत नहीं है, नीचे वील लगे हुए हैं, और साथ ही में ब्रिक सिस्टम लगा हुआ है, तो आप असानी से कहीं भ production capacity 5-6 kg परावर हैं, यदि आप 8 घंटे मसीन चलाएंगे, तो इस मसीन में लगबख 50 kg पापड बनकर त्यार हो जाएगा, इसमें आप बैट कर भी पापड निकाल सकते हैं, सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम आपको first time दिखा रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कई साल से इन मसीन क यूज करके पापड निकाल रहे हैं, और ये देवास MP के कस्टमर हैं, जो तीन साल से इन मसीन के यूज करके पापड बना कर अक्षा खासा महिने के कमा रहे हैं, इन मसीन को आपरेट करना इतना easy है कि आप देख सकते हैं live, ये बच्चे चला कर पापड निकाल लेते हैं, अभी यहाँ पर जितना भी पापड बनकर त्यार हुआ है, इसे दो घंटे के लिए धूप में रखेंगे, ताकि ये सूप कर एकदम से ready हो जाए, इसके बाद आप इसे छोड़े छोड़े पैकेट या फिर बंडल बना कर पैक करिए, और अपने आसपास के दुकान दार य भी प्रिंट करवा सकते हैं, जो आपके ब्रांड के नाम से ही प्रिंट हो जाएगा, देखिए सूपर मार्केट, ग्रोसरी मार्ट में प्रोड़क बेचने के लिए आपको बारकोड लेना होगा, ताकि आपके प्रोड़क की बिलिंग हो पाए, तो बारकोड आप कुईक ब लेकर अपने product को market में launch कर चुके हैं और ये India का No.1 private barcode provider है यहां से आप बहुत ही कम price में अपने पापड के लिए barcode ले सकते हैं और अपने हो come पर सक्राइबर है यानि कि आप तो purchase करते समय आप New Tech India discount code यूज़ करिए आपको मिला है अपके लिए जिससे कि आपको 10 person का instant discount मिल जाएगा तो यदि आप चाहें तो www.quickbarcourt.com पर visit कर सकते हैं link नीचे description में दी हुई है हम यह जो business startup series लेकर आए हैं इसमें हमारा focus बड़े level में नहीं बलकि कम से कम investment और छोटे level में ही startup कराने में क्योंकि हमें पता है एक बार हम आपको समझा देंगे तो कहीं ने कहीं आप अपने business को काफी बड़े level में ले जाकर छोड़ेंगे देखें business एक दिन में नहीं खड़ा होता है लेकिन एक दिन जरूर खड़ा होता है तो अपने hard work, patience और right planning के साथ आपको चलना होगा आपको रोकने के लिए बहुत सारी problems आएंगी हर किसी के life में आते हैं लेकिन समझ जाईएगा कि ये रास्ते के काटे हैं और इसके आगे ही मंजिल है यदि आप loan लेकर machine लेना चाहें, business करना चाहें तो PM मुद्रा loan योजना या फिर PM EZP के दहत लोन ले सकते हैं जिसमें कि आपको 35% की subsidy भी मिल जाती है जी है बिल्कुल, कोई भी आप food business करिए आपको 35% की subsidy मिल जाएगी अब यदि बात करें license की तो proper business start करने के लिए आपको कोई बहुत बड़े license लेने की ज़रूरत नहीं है आपको food license जो आप online या फिर food department से ले सकते हैं उद्यम registration और इसके साथ ही में GST लेना होगा अब इस business में यदि profit margin देखा जाए main चीज है तो लगबग 50% का profit margin निकल कर आता है overall जिसमें कि आपको 15-20% wholesaler और retailer को देना होगा क्योंकि यदि उन्हें नहीं देंगे तो आपका product market में नहीं आ पाएगा अब माल लीजी कि यदि आप 10,000 रुपए की selling कर रहे हैं तो उसमें आपका 3,000 रुपए आपका profit होगा अब यदि बात करें investment की कि sir investment कितना लगेगा तो देखिए यदि आप बीना machines के छोटे level में start करते हैं तो minimum आपका 10-15,000 रुपए में ही ये business start हो जाएगा और इसके अलाबा यदि आप machines के साथ में start करते हैं और उसके बाद जब आपको proper trust हो जाए तब आप machines लीजिए अब देखिए proper business related हमने आपको हर एक एक चीज़ बता दी है फिर वो चाहर raw material हो, back करना हो, marketing हो या फिर license इसके अलाबे कोई चीज़ बाकी रहे गई है तो आप call करके पहुँच सकते हैं अब देखिए business पसंद आ गया है तो subscribe कर लीजिए क्योंकि New Tech India सिर्फ एक ऐसा channel है यहाँ पर आपको business related हर एक एक step की information मिलती है तो तुरण subscribe कर लीजिए, चलिए मिलता हो इस्क्रीन में दीख रहे इस नई और सांदार chips business वीडियो में बहुत ही गजब का business है अपना केमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद